आज मैं आप लोगों को ऐसे भी बच्चे की कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक सुबह कुछ विद्यार्थी अपने अपने कंधों पर बस्ते लटकाए स्कूल जा रहे थे। उनके चेहरों पर उत्साह और प्रसन्नता की थी। सर्दी की का सर्दी के कारण उन्होंने ऊपर से नीचे तक ऊनी वस्त्र पहने हुए थे। उसी सड़क पर कुछ अधनंगे बच्चे नंगे पांव, कंधे पर पट्टी फटी बोरी टांगे, फटे पुराने कागजों के टुकड़े इधर उधर बिखरी प्लास्टिक की गंदी थैलियाँ चुन रहे थे। उनके कुम्हलाए मुख और पपड़ाए होठों भूख व ठंडी की कहानी कह रहे थे। स्कूल जाते बच्चों को ये सदा टकटकी लगाकर देखते थे। एक बच्चा दूसरे से कहता है, मोती से कहता है,
मैं सुबह जब इन बच्चों को स्कूल जाते देखता हूँ तो सोचता हूँ क्या मैं क्या मेरे कंधे पर भी कभी बस्ता होगा।
मोती हीरा से कहती है।
लोग तो रात में सपने देखते हैं, तू तो दिन में ही सपने देखने देखने लगा। हम गलियों में पैदा हुए हैं, गलियों में ही जिएँगे और गलियों में ही मर जाएँगे।
हीरा ने मोती से कहा,
बात तो ठीक है, लेकिन सपने देखना कोई बुरी बात नहीं है।
मोती ने हीरा से कहा।
बिल्कुल बुरी बात नहीं। सपने देख, लेकिन एक बोरी रद्दी के भरपेट रोटी के और पूरा तन ढकने वाले कपड़े के अपने सपने की बात किसी और से मत कहना।
कहेंगे, सूखी रोटी और बासी सब्ज़ी भी जिन्हें नहीं मिलती, वे महलों की बात करते हैं।
कंधे पर टंगी बोरी संभालते हुए पन्ना उनके पास आती है। हीरा और मोती की बोरियों को हाथ लगाकर कहती है।
खाली, बिल्कुल खाली।
अगर बोरी भरकर माल इकट्ठा नहीं किया तो घर में चूल्हा नहीं जलेगा। गप्पे मारना बंद करो और धंधे पर चलो।
हीरा बोला,
यह पन्ना जब भी मिलेगी, चूल्हे की ही बात करेगी। चूल्हे को छोड़कर कुछ और सोचती है?
पन्ना बोलती है।
सोचती तो हूँ, पर चूल्हा न जलने पर छोटा भाई बहन को भूख से बिलखते नहीं देख सकती। उस दुर्घटना में जब जब से बापू मरा है, तब से माँ ने खटिया पकड़ ली है। मेरी भी, मेरी ही कमाई से घर चलता है और चूल्हा जलता है।
हीरा बोलती है, हम
हम गलियों के बच्चे के पास क्या है? भूख, लाचारी और ज़िम्मेदारी ही है। मुझे तो ऐसा कोई दिन याद ही नहीं है जब पेट भर के मनचाहा भोजन मिला हो।
फिर मोती ने बोला,
चलो अब धंधा शुरू करो। आसमान में बादल घिर आए हैं, वर्षा शुरू हो गई तो धंधा चौपट ही समझो। ठंड से दांत ठंड से दांत किटकिटाएँगे। हाँ, दोपहर बाद पहलवान के ढाबे के बाहर मिलेंगे। हो सकता है कोई मेहरबान रोटी ही खिला दे।
अब तीनों अलग अलग दिशाओं में बढ़ जाते हैं। दूसरी सुबह स्कूल जाने वाले बच्चे कागज़ चुनने वाले बच्चों को देखकर अपने साथियों से कहा। अर्चना ने अपने साथियों से कहा।
जब मैं इन बच्चों को ठंड में कड़कड़ाते हुए देखती हूँ तो लगता है, ऐसा लगता है इनका तो कोई बचपन ही नहीं है। गरीबी के कारण इन्हें बचपन में ही कमाने को मजबूर होना पड़ता है। मुझे तो ये भी लगता है कि हो सकता है ये बच्चे हमसे अधिक योग्य और बुद्धिमान हो सकते हैं।
निशांत खीज भरे स्वर में बोलता है।
सुबह सुबह बिना सिर पैर की बात शुरू कर देती हो तुम। तुम्हें जब देखता हूँ उनके बारे में ही सोचते रहती हो, जिनसे हमारा कोई लेना देना ही नहीं है।
सुशांत ने झिड़कते हुए बोला।
तुम्हें क्या लगता है ये बच्चे हैं, हमारे ही जैसे बच्चे, केवल एक ही अंतर है इनका और हमें, वो है कि हमारे माता-पिता हमारी जरूरतों को पूरा कर सकते हैं, इनके नहीं कर सकते। इसलिए इनके जीवन में दुख और आभारों का भंडार भरा हुआ है।
तब अर्चना ने बोली।
जब हम स्कूल जाते हैं तब हमारा पीछा करती इनकी आंखें बताती है कि ये भी स्कूल जाने का सपना करते हैं, पर इनके माता-पिता इसे पूरा नहीं कर सकते।
निशांत ने आपस में बोला।
अच्छा ठीक है, पूछ कर देख लेते हैं।
सुशांत ने आवाज़ लगाकर कहा।
सुनो सुनो बच्चों,
हीरा, मोती और पन्ना उनके आसपास इकट्ठे हो जाते हैं। उन बच्चों से अर्चना बोलती है।
क्या तुम लोग स्कूल जाना चाहते हो?
बच्चे एक स्वर में बोलते हैं।
हाँ हाँ, नहीं नहीं,
हीरा ने अर्चना से कहती है।
पर स्कूल जाएंगे तो हम लोग कमाएंगे कैसे? और हम लोग नहीं कमाएंगे तो खाएंगे क्या? नहीं, हम स्कूल नहीं जा सकते।
पन्ना ने अर्चना से कहा।
यदि कमाई और पढ़ाई दोनों एक साथ हो तो हम स्कूल जा सकते हैं।
अर्चना ने संकेत से कहा।
वहाँ देखो, वहाँ कोने में मेरा घर है। काम के बाद मेरे घर आ जाना।
शाम को वे तीनों अर्चना के घर के आँगन में इकट्ठे होते हैं। अर्चना के घर के आँगन में कॉलेज में पढ़ने वाला बड़ा भाई मनोज भी वहाँ है। मनोज ने उन बच्चों से कहा,
जो पढ़ना चाहता है वो कल चार बजे बस अड्डे के पास वाले कॉलेज के बाहर आ जाए। मैं वहीं मिलूँगा तुम लोग से।
कुछ समय बीता तो वो बच्चे पढ़ना लिखना सीख गए। एक दिन हीरा ने पढ़ाई लिखाई की बात अपने पिता को बता दिया।
फुसुर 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 फुसुर।
हीरा के पिता ने उस हीरा को डांटना शुरू कर दिया। उस बस्ती के सारे लोग वहाँ पे इकट्ठा हो गए। मनोज भी वहाँ पहुँच गया। हीरा समझाने के स्वर में बोली,
जब से मैंने गिनना सीखा है बापू, तब से दुकानदार मुझे धोखा नहीं दे पाता। जितने माल का पहले दस रुपए देता था, उतने का अब बीस रुपए देता है।
मनोज वहाँ खड़े लोगों से बोलता है,
यदि ये बच्चे थोड़ा पढ़ लिख लेंगे तो कोई इन्हें लूट नहीं पाएगा। बड़े होने पर ये अपने बच्चों की देखभाल भी अच्छी तरह कर कर सकेंगे।
हीरा का पिता बोला,
भैया, अब तो मैं ही नहीं, मेरे साथी भी पढ़ना लिखना सीखेंगे और पढ़े लिखे लोग बनेंगे, जो कोई उसे मूर्ख नहीं कह पाएगा।
आप लोग इस चैनल को subscribe कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और अपना दोस्तों में शेयर भी कीजिए। शेयर करना मत भूलिएगा।